आप सबको जय मसीह की। परमेश्वर का धन्यवाद हो आज की सुंदर सुबह के लिए। सो आइए हम सब मिलकर विश्वास वचन की घोषणा करेंगे। मेरे साथ मिलकर कहें, परमेश्वर मुझे बढ़ाएगा, परमेश्वर मुझे आशीष देगा, वो मेरे नाम को महान करेगा और मैं दूसरों के लिए आशीष का कारण होऊँगा। आमीन।
सभी को जय मसीह। मेरा नाम सुकेश भारती है। मैं झारखंड का रहने वाला हूँ, हैदराबाद में काम करता हूँ। मैं छत से गिर गया था, मेरा वो रीढ़ का हड्डी टूट गया था। बाद में डॉक्टर के पास गया तो डॉक्टर ने बोला ऑपरेशन करना पड़ेगा। फिर हमने बोला कि सर इतना पैसा तो नहीं है। बोला तो नहीं है तो कैसा होगा। फिर हमने इनका पीके ब्रदर amrita masih का डेली प्रार्थना सुनते थे, फिर गवाही सुनते थे। तो हमें लगा ऐसा कि चलो कुछ नहीं, दवा से कुछ नहीं तो एक बार दुआ करा के देखते हैं, उसमें क्या। दुआ कराएँ तो मैं अच्छा हो गया हूँ, चंगा हूँ। और पीके ब्रदर अमृता सिस्टर को मैं दिल से धन्यवाद देता हूँ और पिता परमेश्वर को धन्यवाद करता हूँ।
Praise the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज subah ki prathna में, और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूँ कि आप आशीषित हैं, आप परमेश्वर के राज्य में आशीषित व्यक्ति हैं। हम में से बहुत से भाई बहन हैं जो सोचते हैं कि वे आशीषित नहीं हैं। क्यों? क्योंकि इस समय वो स्ट्रगल से होकर गुजर रहे हैं, उनके जीवन में समस्याएँ हैं, परेशानियाँ हैं, विपरीत परिस्थितियाँ हैं, इसलिए वो सोच रहे हैं कि वे आशीषित नहीं हैं। कई तो ऐसे हैं जो सोचते हैं कि वे श्रापित हैं। लेकिन आज सुबह में मैं आपको उत्साहित करना चाहूँगा कि आप आशीषित व्यक्ति हैं। जरूरी नहीं है कि आपके पास धन संपत्ति हो तभी आप सोचें कि आप आशीषित हैं। नहीं, आप आशीषित हैं। परमेश्वर में आप आशीषित हैं। मैं यूँ कहूँगा कि आप पहले से ही आशीषित हैं। आपको अब आशीषित नहीं होना है, बल्कि आप पहले से ही आशीषित हैं। परमेश्वर ने आपको आशीषित किया है पहले से ही। बहुत से भाई बहन सोचते हैं जब हम बहुत अधिक धन कमा लेंगे, जब हमारे पास सब कुछ हो जाएगा, तब हम कहेंगे कि हम आशीषित हैं या फिर परमेश्वर ने हमें आशीष दी है। परंतु आज सुबह में मैं आपको उत्साहित करूँगा कि परमेश्वर ने आपको पहले ही आशीषित किया है। धन संपत्ति या अन्य चीजें ये तो बात की हैं, इनसे आप आशीषित नहीं होते। आप पहले से आशीषित हैं। आपको परमेश्वर ने पहले से ही आशीषित किया है। जिस दिन आपने प्रभु यीशु मसीह को स्वीकार किया, जिस दिन आपने प्रभु यीशु मसीह के पीछे चलना शुरू किया, उसी दिन आप एक आशीषित व्यक्ति बन गए। चाहे आपके पास अभी कुछ भी नहीं है, लेकिन आप आशीषित। परमेश्वर का वचन कहता है आप आशीषित।
हम एक वचन देखेंगे इफिसियों की किताब उसका एक अध्याय और तीन पद, जहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है।
हमारे प्रभु यीशु मसीह के परमेश्वर और पिता का धन्यवाद हो कि उसने हमें मसीह में स्वर्गीय स्थानों में सब प्रकार की आत्मिक आशीषें दी हैं। आमीन।
दोस्तों, यहां पर परमेश्वर का वचन कहता है कि हमारे प्रभु यीशु मसीह के पिता परमेश्वर का धन्यवाद हो, मीन्स परमेश्वर का धन्यवाद हो कि उसने हमें सब प्रकार की आत्मिक आशीषें दी। उसने आपको सब प्रकार की आत्मिक आशीषों से भरा हुआ है। आप आत्मिक आशीषें पा चुके हो और इस संसार की भी आशीषें आप पाने जा रहे हो। आपको परमेश्वर ने आशीषित होने के लिए बुलाया है। आप उसके आशीष के वारिस हैं। परमेश्वर का वचन कहता है, गलातियों की किताब उसका तीन अध्याय और चौदह पद कहता है कि यह इसलिए हुआ कि अब्राहम की आशीष मसीह यीशु में अन्य जातियों तक पहुंचे और हम विश्वास के द्वारा उस आत्मा को प्राप्त करें जिसकी प्रतिज्ञा हुई है। यह इसलिए हुआ, क्या? मसीह यीशु का क्रूस पर चढ़ाया जाना इसलिए हुआ ताकि हम जो अन्य जाति हैं, जो प्रभु को नहीं जानते, उनके पास अब्राहम की आशीष पहुंच जाए। मीन्स आप और मैं अब अब्राहम की आशीष के वारिस हो गए। आप जानते हैं अब्राहम अपने जीवन में सबसे अधिक धनवान व्यक्ति था, सबसे अधिक प्रतिष्ठित व्यक्ति था, सबसे अधिक ऊंचाई पर था, परमेश्वर का चुना हुआ, जिससे परमेश्वर ने कहा था कि मैं तुझे आशीष दूंगा, वही आशीष मसीह यीशु पर विश्वास करने के द्वारा उस आशीष के आप और मैं वारिस हो गए। वो आशीष अब आपकी और मेरी हो गई। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि हम आशीषित हैं। आप आशीषित व्यक्ति हैं, आप श्रापित नहीं हैं, आप आशीषित हैं। हो सकता है इस समय आप गरीबी से होकर गुजर रहे हो, आर्थिक तंगी से होकर, बीमारियों से, परेशानियों से होकर गुजर रहे हो, लेकिन इसके बावजूद जो परमेश्वर का वचन आपके लिए कहता है वो कहता है कि आप आशीषित व्यक्ति हैं। आप अपनी परिस्थितियों को न देखें, बल्कि परमेश्वर के वचन को देखें कि परमेश्वर का वचन आपको क्या कहता है। जब आप, आप अपनी परिस्थितियों को देखते हैं तब आप सोचते हैं कि आप आशीषित नहीं हैं, लेकिन यदि आप परमेश्वर के वचन को देखेंगे तो आपको लगेगा कि आप सबसे अधिक आशीषित व्यक्ति हैं। इस धरती पर जो अन्य लोग हैं उनसे सबसे अधिक आशीषित व्यक्ति आप हैं। जब आपका भरोसा ऐसा होगा तब परमेश्वर आपको आपके विश्वास के अनुसार आपके जीवन में काम करेगा। वो वास्तव में आपको आत्मिक आशीषें तो दे चुका है, वो इस संसारिक आशीषें भी आपको देगा। जब आप ये स्वीकार करेंगे कि आप एक आशीषित व्यक्ति हैं, आपका पिता अब्राहम आशीषित है, आपका परमेश्वर आशीषित है और परमेश्वर की संतानें भी आशीषित हैं। आप और मैं, हम सब लोग परमेश्वर में आशीषित व्यक्ति हैं।
तो दोस्तों, अपने आप को तुच्छ न समझें, अपने आप को श्रापित न समझें, अपने आप को ये न समझें कि आप आशीषित नहीं हैं। चाहे आपके पास आज कुछ भी नहीं है, लेकिन मसीह आपके पास है, इसलिए आप आशीषित हैं। आपने प्रभु पर विश्वास किया है, इसलिए आप आशीषित हैं। आपने परमेश्वर को जान लिया है, इसलिए आप आशीषित हैं। आपका मेल परमेश्वर से हो गया है, इसलिए आप आशीषित हैं। आप उसकी संतान बन गए हैं, इसलिए आप आशीषित हैं। ये धन दौलत, इस, इस संसार की चीजों से आप आशीषित नहीं हो सकते, लेकिन परमेश्वर से आप आशीषित हैं। परमेश्वर में आप आशीषित हैं। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुत आयत से आशीष दे। आमीन।
आइए मिलकर हम प्रार्थना करें। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं स्वर्ग में विराजमान अति पवित्र महान सामर्थ्य पिता, हम आपका आदर और सम्मान करते हैं प्यारे यीशु मसीह। धन्यवाद देते हैं पिता कि आपने रात भर संभाले रखा, सुरक्षित रखा पिता, और आज का नया दिन परमेश्वर प्रभु आपने हम सब के जीवनों में जोड़ा है। इस बात के लिए प्रभु हम आपका धन्यवाद करते हैं। प्रभु रात भर में अच्छी नींद से सुलाया पिता, हम आपका धन्यवाद करते हैं। आज के दिन को प्रभु यीशु मसीह हम आपके नाम से शुरू करते हैं और हम चाहते हैं परमेश्वर तेरी उपस्थिति हम सबके साथ में हो, तेरा पवित्र आत्मा जो हमारा सहायक है वो हमारे साथ में पूरे दिन भर में हो। और प्रभु होने दीजिए हम वो कार्य करें जो पवित्र आत्मा की अगुवाई में होकर हम करने पाए और जिससे परमेश्वर आपके नाम की महिमा होने पाए। पिता हम धन्यवाद करते हैं कि आप स्वर्ग में विराजमान हैं प्रभु, और हम सब प्रभु तेरे सिंहासन के समीप हियाव से आते हैं परमेश्वर पिता। और प्रभु धन्यवादित इस बात के लिए परमेश्वर कि आप हमारे साथ मौजूद हैं। धन्यवाद करते परमेश्वर आज के दिन में प्रभु आप पिता हम सब भाई बहनों के साथ में, और धन्यवाद करते कि आप भले और अच्छे पिता हैं और आप हम सब की प्रार्थनाओं को सुनकर उसका उत्तर हमेशा देते हैं पिता। यीशु मसीह आज जितने भी लोग हमारे साथ में प्रार्थना में शामिल हैं प्रभु आप उन्हें, उनके परिवार, उनके बच्चों को आशीष दे मेरे पिता। हर एक जन परमेश्वर प्रभु तुझ में बढ़ता चला जाए परमेश्वर प्रभु तेरे वचनों से और प्रार्थना से प्रभु और तेरे करीब बढ़ता चला जाए प्रभु जी। मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु कि तेरा दूसरा आगमन निकट है परमेश्वर, और हम सब प्रभु जब संगति में बने होते हैं तो प्रभु हम तैयारी में हैं प्रभु तेरे आने की मेरे परमेश्वर, ताकि हम अपने आप को करेक्ट कर सके, ताकि हम तैयार कर सके, ताकि परमेश्वर जैसा तेरा स्वभाव है उस स्वभाव को पहन सके मेरे खुदा। मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु आज की सुंदर वचन के लिए परमेश्वर पिता। हम वचन का आदर करते हैं, अपने वचन को अपने जीवन में आदर देते हैं प्रभु। हम चाहते हैं कि प्रभु ये वचन जब हमने सुना है उसे हम ग्रहण करने वाले और इसके अकॉर्डिंग चलने वाले हो सके पिता। प्रभु धन्यवाद करते प्यारे प्रभु कि सच में प्रभु जिस प्रकार तेरा वचन आज की सुबह में हम सबको उत्साहित किया प्रभु कि हम आशीषित हैं पिता, और तूने प्रभु हमें स्वर्गीय स्थानों में प्रभु हर प्रकार की आत्मिक आशीष दी है पिता। प्रभु यीशु मसीह तेरे नाम पर विश्वास करने के द्वारा प्रभु जिस दिन प्रभु तेरे नाम पर विश्वास किया उसी दिन परमेश्वर प्रभु तूने हमें आशीषित ठहराया परमेश्वर पिता। यदि आज प्रभु आपके बेटे बेटियों के सामने प्रभु ये बातें निकल कर आती हैं कि जब लोग उन्हें प्रभु कोसते हैं, जब लोग उन्हें प्रभु नाना प्रकार के, अ, नेम टैग देते हैं परमेश्वर, जब लोग उनको पिता गलत गलत बातें बोलते हैं, कहते हैं कि तुम आशीषित नहीं हो, परंतु प्रभु तेरे नाम पर विश्वास करने के द्वारा प्रभु तूने उन्हें हर प्रकार की आत्मिक आशीषें दे दी हैं। मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु आज इस वचन को तेरे लोग रिसीव करने पाए कि ये आशीषित है, इनका परिवार, इनका ब-, इनके बच्चे, इनकी फैमिली प्रभु तुझ में आशीषित है, क्योंकि उन्होंने तेरे नाम को जाना है। इसलिए प्रभु तूने उन्हें स्वर्गीय स्थानों में प्रभु जी सब प्रकार की आत्मिक आशीषों को दिया है परमेश्वर पिता। प्यारे प्रभु जी आज के इस दिन में परमेश्वर प्रभु जब आपके लोग घरों से बाहर निकलते, जहां कहीं भी वो आज जाते हैं प्रभु आपकी सुरक्षा, आपकी बाउंड्री वॉल प्रभु, क्योंकि आप हम सबके चारों ओर आप किसी शहर पनाह है प्रभु, आप हमारी सुरक्षा है परमेश्वर। आप इन भाई बहनों के, इनके बच्चों के, इनके परिवार के हर एक सदस्य की सुरक्षा है मेरे खुदा। मैं आपका धन्यवाद करती हूँ। आज के दिन में प्रभु इन भाई बहनों के हर एक कामों को सफल करें प्रभु यीशु मसीह। जिस भी काम पर तेरे लोग हाथ बढ़ाते हैं और प्रभु परिश्रम करते हैं प्रभु यीशु के नाम से वो कार्य सफल होने पाए और परमेश्वर हर प्रकार की रुकावटें यीशु के नाम से दूर होने पाए, क्योंकि प्रभु ये तेरे आशीषित व्यक्ति हैं, ये तेरे आशीषित लोग हैं मेरे प्रभु। होने दीजिए परमेश्वर प्रभु जैसी आशीषें इन्होंने पाई हैं, जब लोग इनके कांटेक्ट में आए प्रभु वो आशीषें इनके द्वारा रिवील होने पाए पिता परमेश्वर। मेरे खुदावंद आप इन्हें प्रभु हर प्रकार के आत्मिक आशीषों से तृप्त करें परमेश्वर पिता प्रभु। और जिस संसार में प्रभु इन्हें इनकी जरूरत है, इनकी आवश्यकताएं हैं, वो भी प्रभु आप इन्हें दे मेरे खुदावंद। एक अच्छा लाइफ पार्टनर, एक अच्छा घर, एक अच्छे बच्चे की आशीष परमेश्वर प्रभु, अच्छे जॉब और प्रभु जो कुछ भी प्रभु इनकी इस संसार की जरूरत है प्रभु यीशु मसीह आप उन बातों को इनके लिए पूरा करें प्रभु। इस समय प्रभु जितने लोग प्रभु अपने जीवनों में गड़बड़ियों को देख रहे हैं प्रभु, अपने ऑफिस में गड़बड़ियों को देख रहे हैं, अपने बिजनेस में गड़बड़ियों को देख रहे हैं, अपने परिवार में गड़बड़ियों को देख रहे हैं, हर प्रकार की गड़बड़ियों को यीशु नासरी के नाम से हम कैंसिल करते हैं पिता प्रभु। आज के दिन में परमेश्वर तेरे लोगों के जीवन से हर प्रकार की वो गलत बातें निकल कर चली जाएं, हम आज्ञा देते हैं प्रभु। आप इन्हें ज्ञान बुद्धि समझ दे, आप इनकी सहायता करें प्रभु। हर एक कार्य प्रभु तेरी आत्मा की अगुवाई में होकर प्रभु तेरे लोग करने पाए पिता, और जो काम करे वो आशीषित होने पाए पिता। प्यारे खुदावंद मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु इनकी जॉब पर तेरी आशीष हो, इनके काम पर तेरी आशीष हो, इनकी पढ़ाई पर, इनके प्रभु एक जो परिश्रम ये कर रहे हैं उस पर तेरी आशीष हो पिता, और तेरे लोग परमेश्वर अपने गोल को अचीव कर सके परमेश्वर। आज प्रभु जितने लोग एडिक्शन में हैं प्रभु और नाना प्रकार की बुरी लतों में पड़े हैं परमेश्वर, यीशु के नाम से हम आज्ञा देते हैं हर प्रकार के नशे की बुरी आदत, हर प्रकार की बुरी लत, हर प्रकार का प्रभु व्यभिचार, हर प्रकार की प्रभु गलत संगति इन्हें छोड़कर चली जाए, हम आज्ञा देते हैं प्रभु। तेरे लोग आजाद होने पाए पिता। आज जितने लोग दुष्ट आत्मा से ग्रसित हैं उन दुष्ट आत्मा को हम आज्ञा देते हैं, जाओ यीशु नासरी के नाम से। इन भाई बहनों को छोड़कर, इनके बच्चों को छोड़कर, हर एक जो व्यक्ति दुष्ट आत्मा से ग्रसित है, तेरा वचन कहता है मैंने तुम्हें सांपों और बिच्छुओं को रौंदने का और शत्रु की सारी सामर्थ पर अधिकार दिया है। इसीलिए प्रभु यीशु के नाम से इस अधिकार में होकर हम दुष्ट को कहते हैं जाओ यीशु नासरी के नाम से। Thank you father. आज जितने लोग बीमार हैं प्रभु यीशु मसीह, जब उन्हें वो शारीरिक रूप से दुर्बल हैं प्रभु यीशु मसीह, अच्छा स्वास्थ्य प्रभु उनके पास नहीं है, मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु कि तूने प्रभु इन्हें अच्छे स्वस्थ रहने की भी आशीष दी है प्रभु। तेरे लोगों को तूने अपने वचन के द्वारा बताया है कि तूने प्रभु इनके रोग, इनके कैंसर को, पैरालाइज को, ट्यूमर को, पाइल्स को, हर एक वो बीमारी जो तेरे लोगों के शरीर में तूने अपने ऊपर सहन कर लिया प्रभु, ताकि तेरे लोग छुटकारा पाकर एक दैव्य स्वास्थ्य में जो है हष्ट पुष्ट रहकर स्वस्थ, अ, शरीर में जीने पाए मेरे पिता। और मैं प्रार्थना करती हूँ आज इस सत्य को प्रभु यीशु वो अपने जीवन में प्रभु रिसीव करने पाए, ये इस बात को मानने पाए कि प्रभु इनकी चंगाई का पहले ही दाम चुका दिया गया है परमेश्वर, और उस चंगाई को प्रभु यीशु मसीह प्रभु ये अधिकार से लेने पाए पिता। Thank you father. हर प्रकार की बीमारियां हम आज्ञा देते हैं जाओ यीशु के नाम से। रोग, दुर्बलता, कमजोरी, हर प्रकार के दौरे पड़ना, हर प्रकार की वीकनेस, हर प्रकार के मेंटली डिसऑर्डर, हर प्रकार की बॉडी में डिसऑर्डर्स यीशु के नाम से दूर होने पाए प्रभु। धन्यवाद कि आपने चंगा किया परमेश्वर, आपके लोग चंगे हो गए हैं प्रभु, धन्यवाद। आज की सुबह में प्रभु तेरे लोगों की सारी जरूरतों को पूरा करे। जब ये कर्जे में है प्रभु यीशु मसीह, आपने इनके लिए सब कुछ का प्रबंध कर दिया है। हर एक कर्जा जाए यीशु के नाम से, फाइनेंशियल प्रॉब्लम जाए यीशु के नाम से। आकाश रूपी उत्तम भंडारों से प्रभु तूने अपने लोगों के लिए सब कुछ पूरा किया है पिता, धन्यवाद करते। जितनी प्रार्थना विनतियां हमारे साथ मिलकर आज की गई मेरे प्रभु पिता, चाहे वो अपने परिवार के लिए हो या फिर उनके पर्सनल लाइफ में प्रभु जो स्ट्रगल कर रहे हैं पिता, हर एक भाई बहन को छुटकारा दीजिए परमेश्वर पिता। प्यारे प्रभु इनके बच्चों को सही रास्ते पर लाइए। जो बच्चे वीक हैं मेंटली प्रभु, बहुत ज्यादा कमजोर हैं प्रभु यीशु मसीह, वो मेंटली हील हों और वो मेंटली प्रभु यीशु मसीह स्ट्रांग होने पाए। इनकी याददाश्त को आप तेज करें परमेश्वर, इनके हर एक रोगों को आपने दूर किया पिता, धन्यवाद। और जितनों ने प्रार्थना विनतियों को भेजा है प्रभु धन्यवाद, आपने उनकी प्रार्थना को सुना, उत्तर हाँ आमीन में दिया। और प्रभु जितने भी भाई बहन हमारे साथ में कई सालों से प्रभु प्रार्थनाओं में जुड़े हैं प्रभु, कई महीनों से प्रार्थनाओं में जुड़े हैं और कई दिनों से प्रार्थनाओं में जुड़े हैं प्रभु यीशु मसीह नासरी के नाम से उन भाई बहनों को वो जहां कहीं भी दुनिया के जिस भी छोर में प्रभु वहीं उन्हें आशीष देते हैं, वहां परमेश्वर तेरे लोग अपने जीवन में प्रभु आशीषित होने पाए और दूसरे व्यक्ति भी प्रभु जब इनके कांटेक्ट में आए वो भी आशीषों को पाए मेरे पिता। धन्यवाद करते प्रभु, आपने हमारी प्रार्थनाओं को सुना, उत्तर हाँ आमीन में दिया। आज जितनों का जन्मदिन है उन्हें दीर्घ आयु दे, उनके सपनों को पूरा करे और इस पूरे साल परमेश्वर आप उन्हें संभाले और तेरी नजदीकी में बढ़ाएं। जितनों की प्रभु एनिवर्सरी है या फिर कोई भी अ, प्रभु अच्छा समय प्रभु इनके जीवन में या फिर आज के दिन में बड़े-बड़े कार्य प्रभु तूने इनके जीवन में किए हैं प्रभु, तो हर एक धन्यवादित विषय प्रभु तेरे आगे रखते प्रभु ने ब्लेस करें, बढ़ाएँ और आशीषित करें पिता। धन्यवाद करते हैं यीशु के नाम से प्रार्थना मांगते हैं, सुने और ग्रहण करें। आमीन, आमीन और आमीन।